अभी कुछ देर पहले shaitaan movie का टीजर आया था, जो कि अजय देवगन की अपकमिंग हॉरर मूवी और मैंने इसका रिव्यू किया था, आप लोगों को काफ़ी पसंद आया था और अब इसका ट्रेलर आ गया, जो कि I think दो घंटा
क्या बोला तूने?
सॉरी सॉरी
दो मिनट तिरालीस सेकंड का है और ट्रेलर मुझे काफ़ी पसंद आया। मैं अपने दोस्त के साथ में देख रहा था, उसको भी काफ़ी पसंद आया ट्रेलर। वैसे एक चीज़ हो सकता है काफ़ी लोगों को नहीं पता होगी कि ये मूवी एक गुजराती मूवी वश का रीमेक है, जो मूवी 2023 में आई थी और गुजरात के अंदर काफ़ी हिट भी हुई थी, लेकिन वो पूरे इंडिया के अंदर रिलीज नहीं हुई थी, ना ही वो हिंदी लैंग्वेज में अवेलेबल है और वहाँ पे वो हिट हुई थी, इसी वजह से इसका रीमेक बन रहा। और अजय देवगन को हम लोग जानते हैं कि ये रीमेक जब बनाते हैं तो वो ओरिजिनल मूवी से भी ज़्यादा कलेक्शन कई बार कर लेते हैं। अगर मैं एग्जाम्पल दूँ तो उसमें दृश्यम वन, दृश्यम टू, साथ में भोला जो कि कैथी का रीमेक है, ये सारी मूवीज लोगों को काफी पसंद आई हैं। और अगर इस मूवी की पॉसिबिलिटी की बात करें कि क्या ये मूवी सक्सेसफुल होगी, फ्लॉप होगी, तो देखिए इसके सक्सेसफुल होने के चांसेस ज्यादा हैं, क्योंकि ऑलरेडी ये मूवी गुजरात के अंदर सक्सेसफुल हो चुकी है और इसका और इसका कोई हिंदी डब अवेलेबल नहीं है। मतलब कि डायरेक्टर को और हम लोगों को पता है कि ये स्टोरी काम करेगी क्योंकि ऑलरेडी ये सक्सेसफुल हो चुकी है। और अगर इस मूवी के डायरेक्टर की बात करें, उनके पास प्रोजेक्ट्स की बात करें, तो इसके डायरेक्टर हैं विकास बहल, जिन्होंने इससे पहले क्वीन मूवी बनाई थी जिसको 8.1 की रेटिंग मिली है। साथ में उन्होंने उड़ता पंजाब मूवी बनाई थी जिसको 7.7 की रेटिंग मिली है। चिल्ड्रन पार्टी मूवी बनाई थी जिसको 7.5 की रेटिंग मिली है। और अगर राइटर की बात करें, क्योंकि राइटर भी उतना इंपॉर्टेंट होता है जितना डायरेक्टर होता है, तो इस मूवी के राइटर हैं आमिल कियान खान, जिन्होंने इससे पहले भोला मूवी राइट की थी, दृश्यम टू मूवी लिखी थी, रन में थर्टी फोर मूवी लिखी थी और ये तीनों ही मूवी काफी सक्सेसफुल हुई थी, लोगों को काफी पसंद आई थी। तो इन सारी चीजों से ये लग रहा है कि ये मूवी सक्सेसफुल हो सकती है। बाकी ट्रेलर ने बहुत कमाल का काम किया है क्योंकि काफी पसंद आ रहा है लोगों को। और एक चीज जो आप लोगों ने नोटिस नहीं की होगी कि इस मूवी का जो गुजराती वर्जन है वश, उस मूवी का आप ट्रेलर उठा के देखिए और इस मूवी का ट्रेलर उठा के देखिए, दोनों के अंदर जो लड़की है, जिस लड़की को आर माधवन के कैरेक्टर ने वश में कर रखा है अजय देवगन की फैमिली में, वो लड़की इस मूवी के अंदर यानी शैतान के अंदर और वश के अंदर दोनों सेम लड़कियां हैं, यानी कि एक ही एक्टर है जिनका नाम है जानकी बॉडीवाला और ट्रेलर दोनों के लगभग सेम है। मतलब कि जो वश का ट्रेलर है और ये ट्रेलर दोनों के अंदर सिमिलर सीन्स को ही रखा गया और मूवी के अंदर भी वही सब सिमिलर सीन्स होंगे, थोड़ी बहुत चेंजेस होंगे, लेकिन उसके बाद भी लोगों को पसंद आएगी क्योंकि अभी तक लोगों ने ओरिजिनल मूवी देखी नहीं है, इस वजह से मूवी काफी सक्सेसफुल हो सकती है ऐसा मुझको लग रहा है। और अजय देवगन का मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि ट्रैक रिकॉर्ड रीमेक के मामले में काफी अच्छा रहा है। आपको ट्रेलर कैसा लगा comment के अंदर जरूर बताइए। और एक बहुत कमाल की सीरीज आई है जिसका नाम है Avatar The Last Airbender, उसका मैंने रिव्यू कर रखा है अपने दूसरे चैनल पर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन आई बटन मिल जाएगा, उसको आप जरूर देखिए, बहुत कमाल की सीरीज है।